नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं कुछ फूल वाले पौधे लगा रही हूँ जो परमानेंट हैं और गर्मियों में तो खासकर बहुत अच्छे फूल देते हैं। तो सबसे पहले तो तीन तरह के चंपा के प्लांट मैं आज लगाऊँगी, जिसमें तीनों ही बहुत ही ज़्यादा सुंदर हैं और भी जो भी प्लांट्स लगा रही हूँ आपको दिखाती हूँ। सबसे पहला प्लांट देखिए, मैंने ये स्वर्ण चंपा का लगाया है, जिसके फूलों की जो खुशबू है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। इस पर कलियाँ भी आ रही हैं और इसकी पत्तियाँ देखिए बिल्कुल अलग होती हैं चंपा से। चंपा के प्लांट की जैसी पत्तियाँ होती हैं, इसकी ऐसी नहीं है, आम जैसी पत्तियाँ हैं इसकी। तो स्वर्ण चंपा का प्लांट एक मेरा लग गया है और अब जल्दी ही स्वर्ण चंपा पर फूल भी आएँगे। कहते हैं इसकी फूल की खुशबू इतनी अच्छी होती है, अगर किसी भी पानी वगैरह में हम रख लें तो पूरे दिन पूरे घर में खुशबू हो जाती है। तो देखेंगे। इसके अलावा मैंने ये देखिए मधुकामिनी का प्लांट लगाया है, इसके फूलों में भी बहुत ज़्यादा खुशबू है। इस प्लांट को मैंने कल लगाया था और आज सुबह इस पर फूल खिले हैं। रात में इसके फूल खिले थे, रात में फूल खिलते हैं। ग्रो बैग में मैंने इसको लगाया है और इसके फूल भी बहुत सुंदर हैं और फूलों की खुशबू भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। तो एक ये मधुकामिनी का प्लांट मैंने लगाया है और चंपा का एक मैंने रेड चंपा का प्लांट लगाया जो ग्राफ्टेड है। देखिए ये वाला काफ़ी बड़ा और सुंदर प्लांट है। तो चंपा के तीन मैं लेकर आई थी, एक तो स्वर्ण चंपा, एक ये रेड वाला चंपा का और एक जो वाइट चंपा होती है इसमें थोड़ा सा येलो कलर होता है, एक वो वाली है। तीनों में ही बहुत अच्छी खुशबू होती है, लेकिन स्वर्ण चंपा थोड़ा सा स्पेशल है क्योंकि वो मैंने पहले नहीं लगाया कभी भी। उसका फूल देखना है कैसा होता है और कैसी उसकी खुशबू होती है। तो देखिए मैंने ये प्लांट बड़े-बड़े गमलों में लगाए इस बार ताकि अच्छे से इनकी ग्रोथ हो, क्योंकि छोटे गमले में जो ये बड़े प्लांट होते हैं वो इतने अच्छे से नहीं चल पाते। अब की बार मैंने इनके लिए ठीक-ठाक गमले लिए हैं, जैसे कि कम से कम 18 इंच का गमला है तो अच्छे से चलेंगे और मिट्टी भी इनकी सॉफ्ट है। तो आज कई फूल वाले पौधे लगाए, जिसमें ये स्वर्ण चंपा का प्लांट है जो थोड़ा सा स्पेशल है मेरे लिए, तो ये भी मैंने लगा लिया है। इसके अलावा मैंने एक रेड वाला चंपा का लगाया है, इसकी पत्तियों में भी थोड़ा सा रेडनेस है और इस पर जो पहले फूल खिल चुके हैं, जो उसकी ब्रांच है जैसे निकली हुई है स्टिक, ये भी रेड कलर की है। और एक हमारा येलो येलो वाइट कलर का जो चंपा का होता है, एक ये वाला। तो तीनों चंपा के प्लांट लग गए और तीन काफ़ी है, अच्छी खुशबू रहेगी गार्डन में। और इसके अलावा देखिए मधुकामिनी का प्लांट लग गया, इसमें भी बहुत अच्छी खुशबू है। ये भी फूल देखिए कितने सुंदर हैं इसके। एक मैंने ये लाल रंग का गुड़हल का पौधा लगाया है जो बहुत ही अच्छा देखिए कलियों से भरा हुआ है पूरा। इसको भी मैंने ग्रो बैग में ही लगाया है। तो लाल रंग के गुड़हल बहुत अच्छे लगते हैं, तो ये गुड़हल का प्लांट लाल वाला मैंने लगा लिया। और ये देखिए मधु मालती की बेल भी मैंने लगा ली है, बहुत ही सुंदर लगती है और परमानेंट है। गर्मियों में तो बहुत अच्छे फूल आते हैं, तो इसको भी अच्छे गमले में लगाया है तो ग्रोथ अच्छी होगी। बेल वाले जो प्लांट होते हैं उनको थोड़ा सा बड़ा गमला चाहिए, तो एक ये मधुमालती की बेल भी लग गई है।
और ये गुड़हल के दो प्लांट हैं, एक येलो है और एक इसमें रेड है। ये दो एक साथ लगाए हैं बड़े गमले में। तो काफ़ी सारे फूल वाले प्लांट आज मैंने लगाए गार्डन में। बहुत अच्छा लग रहा है। कुछ नए नए प्लांट्स भी, जैसे कि स्वर्ण चंपा है, ये मैंने पहली बार लगाया है। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. Bye.